हेलो साथियों, आप सभी लोग कैसे हैं? मैं Suneel kumar study power में आपका स्वागत करता हूं। साथियों, जैसे कि सीरीज चल रही है, एक चैप्टर एक क्लास में समाप्त साथियों, तो उसी सीरीज में हम लेकर आए हैं भारत के पड़ोसी देश। साथियों, इस वीडियो में साथियों अंत तक बने रहे साथियों, इसमें आपको रिवीजन के साथ बहुत कुछ नया सीखने को मिलेगा साथियों। तो स्टार्ट करते हैं हम साथियों, जो ट्रिक है भारत के पड़ोसी देश की साथियों, वो है बचपन में भूला। साथियों, ये बेस्ट ट्रिक है, बचपन में भूला। साथियों, इसको एक्सप्लेन करते हैं। बा से हुआ बांग्लादेश और चा से हुआ चीन, पा से हुआ पाकिस्तान, ना से हुआ नेपाल और मा से साथियों म्यांमार हुआ, भा से भूटान, ला से श्रीलंका और आ से अफगानिस्तान। तो साथियों ये रही आपकी ट्रिक। साथियों इस ट्रिक में बचपन में भूला, बा से बांग्लादेश, चा से चीन, पा से पाकिस्तान, ना से नेपाल, मा से म्यांमार। साथियों भा से भूटान, ला से श्रीलंका और आ होगा अफगानिस्तान। साथियों तो आप चुटकियों में याद कर लेंगे साथियों। तो आगे बढ़ते हैं साथियों, हम जो भारत से सबसे अधिक सीमा लगाने वाला देश है वो साथियों है बांग्लादेश। साथियों जिसकी लंबाई सीमा की वो चार हज़ार छियानवे किलोमीटर है साथियों, और जो चीन की है वो सेकंड पर चौंतीस सौ अट्ठासी, जो भारत के पड़ोसी देश है साथियों। भारत के पड़ोसी देश तो सातों हैं साथियों, प्लस समुद्र तट से लगा हुआ श्रीलंका है साथियों। तो चीन थर्ड में आता है साथियों। पाकिस्तान, पाकिस्तान तैंतीस सौ तेईस या तैंतीस सौ चौबीस है साथियों इसकी सीमा की लंबाई साथियों। आगे हम बढ़ते हैं साथियों, जो है म्यांमार साथियों, म्यांमार सोलह सौ तिरालीस किलोमीटर साथियों। और पाँचवें में आता है नेपाल साथियों, नेपाल सत्रह सौ इक्यावन किलोमीटर जो सीमा लंबाई है साथियों। छठे पे आता है भूटान, भूटान छः सौ निन्यानवे किलोमीटर। और सातवें में श्रीलंका साथियों, श्रीलंका समुद्र तट से लगा हुआ है। और उसके बाद सबसे छोटी सीमा रेखा जो है वो हमारी अफगानिस्तान से लगती है साथियों, जिसकी सीमा रेखा 106 किलोमीटर, मात्र 106 किलोमीटर सीमा रेखा की लंबाई जो है वो भारत और हमारे अफगानिस्तान से साथियों लगती है। साथियों आगे बढ़ते हैं पाकिस्तान। पाकिस्तान साथियों जो इसकी राजधानी है वो इस्लामाबाद है और आर्थिक राजधानी कराची है। जो अलग हुआ भारत और पाकिस्तान का जो विभाजन हुआ साथियों वो 14 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को हुआ। संसद का नाम, संसद का नाम मजलिस शूरा है। राष्ट्रीय खेल हॉकी है। राष्ट्रीय पशु माखोर है साथियों। आगे बढ़ते हैं, राष्ट्रीय पक्षी, राष्ट्रीय पक्षी चाकोर है। जो राष्ट्रीय पक्षी साथियों वो चाकोर है। राष्ट्रीय भाषा उर्दू है जो कि सभी जानते हैं साथियों। राष्ट्रीय फल आम है जो अपने भारत देश का भी है। राष्ट्रीय पशु पुष्प जो है वो जैस्मीन है साथियों। आगे बढ़ते हैं अब साथियों, इम्पोर्टेंट फैक्ट्स कुछ आपको दिखाते हैं साथियों, जो डायरेक्ट कंपटीशन में पूछे पूछे जाते हैं सभी एग्जामों में साथियों। तो हम देखते हैं साथियों, भारत का सबसे बड़ा शहर, सॉरी सबसे बड़ा शहर अफगानी पाकिस्तान का साथियों, सॉरी जो सबसे बड़ा शहर है पाकिस्तान का वो है कराची साथियों। पाकिस्तान को नहरों की भूमि कहा जाता है। एशिया का सबसे गर्म स्थान साथियों, एशिया का जो सबसे गर्म स्थान है साथियों वो जैकोबाबाद, जैकोबाबाद पाकिस्तान में है साथियों। एशिया की सबसे बड़ी झुग्गी औरंगी जो पाकिस्तान में है साथियों। आगे देखते हैं पाकिस्तान का मैनचेस्टर। साथियों पाकिस्तान का, आपने भारत का मैनचेस्टर पढ़ा, नेपाल सॉरी उत्तर भारत का मैनचेस्टर और दक्षिण भारत का मैनचेस्टर। अब आप पढ़िए साथियों पाकिस्तान का मैनचेस्टर। जो पाकिस्तान का मैनचेस्टर है वो लाहौर है साथियों, और भारत का मैनचेस्टर अहमदाबाद है, और उत्तरी भारत का कानपुर है, और दक्षिणी भारत का कोयम्बटूर है साथियों। तो आगे चलते हैं। पाकिस्तान का संविधान, जो पाकिस्तान का संविधान बना वो चौदह चौदह अगस्त उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी को लागू हुआ साथियों। और पाकिस्तान का राष्ट्रगान जो है वो कौमी तराना, कौमी तराना पाकिस्तान का राष्ट्रीय गान है साथियों। और इसके जो लेखक हैं वो हफीज जालन हारी हैं साथियों। और देख लेते हैं वो पाकिस्तान के प्रथम राष्ट्रपति, जो पाकिस्तान के प्रथम राष्ट्रपति थे वो मोहम्मद अली जी हैं, जिन्ना थे, मोहम्मद अली जिन्ना, जिन्होंने प्रथम भूमिका निभाई पाकिस्तान बनने में, प्राथमिकता अपनी दिखाई साथियों। आगे देखते हैं साथियों, ये जो राष्ट्रपति रहे साथियों ये उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ छप्पन तक रहे। इनका कार्यकाल समथिंग साथियों आठ वर्षों का रहा साथियों। अब आगे देखते हैं साथियों, पाकिस्तान इस्लामिक रिपब्लिक, पाकिस्तान में इस्लामिक रिपब्लिक ये जो उन्नीस सौ छप्पन में बना, प्रथम राष्ट्रपति सिकंदर मिर्जा, इस्कंदर मिर्जा साथियों। आगे देखते हैं पाकिस्तान की मांग, जब पाकिस्तान की मांग उठी वो 23 मार्च 1944 ईस्वी को मुस्लिम लीग ने उठाया साथियों, 23 मार्च 1940 ईस्वी को। और लाहौर अधिवेशन में मोहम्मद अली जिन्ना जी द्वारा, जो पाकिस्तान के प्रथम राष्ट्रपति भी बने। पाकिस्तान दिवस जो मनाया जाता है वो 23 मार्च को मनाया जाता है साथियों। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 23 मार्च उन्नीस सौ तिहत्तर सॉरी उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को साथियों, चौदह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को अलग हुआ साथियों। और जो पाकिस्तान दिवस मनाया जाता है तेईस मार्च 1940 ईस्वी को लाहौर अधिवेशन में मोहम्मद अली जिन्ना द्वारा मांग हुई साथियों। और पाकिस्तान दिवस 23 मार्च को मनाया जाता है, इसीलिए क्योंकि 23 मार्च 1940 को मुस्लिम लीग के द्वारा लाहौर अधिवेशन में मोहम्मद अली जिन्ना द्वारा पाकिस्तान की मांग हुई, इसीलिए पाक दिवस 23 मार्च को मनाया जाता है साथियों। पाकिस्तान शब्द, जो पाकिस्तान शब्द आया वो साथियों चौधरी रहमत अली दिया, चौधरी रहमत अली जी द्वारा पाकिस्तान शब्द दिया गया साथियों। पाकिस्तान की सीमा से लगे भारतीय राज्य, साथियों भारत और पाकिस्तान के बीच जो लगे राज्य हैं वो कौन-कौन से हैं साथियों, तो उसकी हम ट्रिक लेकर आए हैं पंगुराज साथियों। पंगुराज में आप देखेंगे पन जो है वो पंजाब, गु गुजरात और रा राजस्थान साथियों। आगे देखते हैं साथियों, जा जम्मू कश्मीर, ये हुआ साथियों। आगे बढ़ते हैं, भारत एवं पाकिस्तान के विवाद साथियों, ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। भारत एवं पाकिस्तान के विवाद, जो भारत एवं पाकिस्तान के विवाद हैं वो एलओसी तो आप जानते ही हैं, सर क्रीक गुजरात, सियाचिन ग्लेशियर ये भी हो गया, और रेड क्लिफ रेखा जो भारत पाकिस्तान को बांटती है साथियों। तो फर्स्ट हुआ साथियों Radcliffe line, line of actual control, Sir Creek Gujarat Gujarat और सियाचिन ग्लेशियर, ये चार जो हैं प्रमुख विवाद हैं भारत एवं पाकिस्तान के बीच साथियों। साथियों आगे पाकिस्तान के प्रथम पीएम, जो पाकिस्तान के प्रथम पीएम बने वो ये लियाकत अली खान बने साथियों, और राष्ट्रपति मोहम्मद अली जिन्ना साथियों। आगे बढ़ते हैं, अब साथियों पाकिस्तान समाप्त हुआ साथियों, अब अफगानिस्तान समाप्त तो होना ही था साथियों। अफगानिस्तान, अफगानिस्तान की राजधानी काबुल साथियों, अफगानिस्तान की राजधानी जो है वो काबुल है, और मुद्रा अफगानी और संसद सोरा। आज़ाद जो हुआ साथियों ये 1919 ईस्वी में हुआ। राष्ट्रीय पशु जो है, जो है यहाँ का स्नो लियोपार्ड, और राष्ट्रीय पक्षी गोल्डन ईगल साथियों। साथियों आगे बढ़ते हैं, राष्ट्रीय पुष्प ट्यूलिप, जो राष्ट्रीय पुष्प है वो ट्यूलिप है साथियों। और राष्ट्रीय खेल बुचकासी, घोड़ों पर बैठकर कुतुबुद्दीन ऐबक साथियों। राष्ट्रीय फल, राष्ट्रीय फल साथियों यहाँ का आड़ू है। सबसे लंबी नदी हेलमंद ही या हीरमंद साथियों। आगे बढ़ते हैं, भाषा, जो यहाँ पर भाषा बोली जाती है वो पश्तो या फारसी बोली जाती है। जो अफगानिस्तान में भाषा लैंग्वेज बोली जाती है वो पश्तो या फारसी बोली जाती है। और ये चौंतीस प्रांतों में विभाजित है साथियों अफगानिस्तान। अफगानिस्तान कितने प्रांतों में है? चौंतीस प्रांतों में है साथियों। आगे देखते हैं, साथियों, अब थर्ड पे हम देखते हैं चीन। साथियों, ये काफ़ी चर्चा में भी रहा है, हमारा चाइना से काफ़ी रिलेशंस अच्छे बुरे दोनों हैं साथियों। तो साथियों, हम इस पर डिस्कस करते हैं साथियों, राजधानी जो यहाँ की है ये बीजिंग, राजधानी चाइना की बीजिंग। और आज़ाद हुआ ये वन अक्टूबर 1949 साथियों, एक अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को साथियों। तो संसद इसकी जो है नेशनल पीपुल कांग्रेस, और राष्ट्रीय पशु पांडा, राष्ट्रीय पक्षी क्रेन, राष्ट्रीय वृक्ष गिंगको। आगे बढ़ते हैं, चीन को ड्रैगन का देश कहा जाता है साथियों। चीन का, चीन को ड्रैगन का देश कहा जाता है। चीन को ड्रैगन का देश कहा जाता है। चीन एवं रूस मध्य सीमा जो बनाती है वो आमूर नदी है। चीन साथियों, जो चीन और रूस के बीच में नदी है वो आमूर नदी सीमा बनाती है। आगे बढ़ते हैं साथियों, चीन का शोक, चीन का शोक हांगो नदी को कहा जाता है, जिसे पीली नदी भी कहा जाता है। चीन का शोक हांगो नदी को कहा जाता है, जिसे पीली नदी भी कहा जाता है। आर्थिक राजधानी जो है साथियों वो चाइना की शंघाई है, भारत की मुंबई है साथियों। साथियों आर्थिक राजधानी शंघाई है चीन की। साथियों कमेंट में बताइए पाकिस्तान की आर्थिक राजधानी क्या है। देखते हैं आगे, चीन के स्वतंत्र प्रांत, चीन के जो स्वतंत्र प्रांत हैं वो हांगकांग, ब्रिटेन ने दिया चीन को साथियों। हांगकांग साथियों, हांगकांग जो है ब्रिटेन ने दिया था चीन को, और मकाऊ पुर्तगाल ने दिया चीन को। ये दोनों स्वतंत्र प्रांत हैं साथियों। आगे बढ़ते हैं साथियों, राष्ट्रीय भाषा, जो राष्ट्रीय भाषा है वो मंदारिन है। मंदारिन विश्व में सबसे ज़्यादा बोले जाने वाली भाषा है साथियों। राष्ट्रीय भाषा मंदारिन विश्व में सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली भाषा मंदारिन साथियों। आगे देखते हैं, यहाँ की जो मुद्रा है वो युआन है, जो वर्तमान में रेमेनबी सॉरी युआन। साथियों राष्ट्रीय फल जो है वो कीवी, जो राष्ट्रीय फल है वो कीवी है। राष्ट्रीय खेल टेबल टेनिस है, जो राष्ट्रीय खेल है वो टेबल टेनिस है। राष्ट्रीय पशु सॉरी राष्ट्रीय फल कीवी। राष्ट्रीय नदी यांगसी नदी, एशिया की सबसे लंबी नदी। कुल प्रांत चौंतीस प्रांत, जिसमें दो क्या हैं स्वतंत्र हैं साथियों। कौन कौन है, कौन कौन है साथियों? हांगकांग और मकाऊ। आगे कुल प्रांत चौंतीस है साथियों, चाइना भी समाप्त। अब आते हैं म्यांमार पे। म्यांमार का साथियों मूल नाम वर्मा है, जिसे आपने हिस्ट्री या मुगल हिस्ट्री में आपको ध्यान ही होगा साथियों, बर्मा की चर्चा होती है। म्यांमार म्यांमार का मूल नाम वर्मा है। राजधानी रंगून जो पहले थी। किस शासक की मृत्यु यहाँ पर हुई थी साथियों, कमेंट में जवाब दें। साथियों मूल नाम वर्मा, राजधानी रंगून पहले, वर्तमान में राजधानी नाइजी नाइपीडा नाइपीडा। कुल प्रांत चालीस स्टेट है साथियों। भारत शासन अधिनियम, भारत शासन अधिनियम 1935 के द्वारा 1937 में भारत से अलग आज़ादी 4 जनवरी 1948 ईस्वी को साथियों भारत शासन अधिनियम 1935 के द्वारा 1937 में भारत से अलग हुआ और आज़ाद 4 जनवरी 1948 को हुआ। राष्ट्रीय पशु, जो राष्ट्रीय पशु है म्यांमार का वो है साथियों रॉयल बंगाल टाइगर। राष्ट्रीय भाषा वर्मी। राष्ट्रीय खेल चिनलोन। संसद असेंबली ऑफ यूनियन। आगे बढ़ते हैं साथियों, राष्ट्रीय पक्षी, राष्ट्रीय पक्षी पैंडोक, पैंडोक, पैंडोक साथियों, अजीबोगरीब नाम पैंडोक। सबसे लंबी नदी, सबसे लंबी नदी म्यांमार की इरावती साथियों, इरावती नदी। म्यांमार की जीवन रेखा, म्यांमार की जीवन रेखा इरावती नदी। आगे पढ़ते हैं, देखते हैं साथियों नोट, कोको आइसलैंड, म्यांमार ने चीन को यहाँ पे साथियों कोको आइलैंड, आइसलैंड जो है म्यांमार ने चीन को पहले दिया, पहले पर। कम्युनिटी समुदाय जो यहाँ पर है रोहिंग्या समुदाय साथियों, कम्युनिटी समुदाय जो है रोहिंग्या समुदाय। मुद्रा क्या साथियों बांग्लादेश। अब आते हैं साथियों बांग्लादेश, अपने सबसे बड़ी सीमा रेखा वाले देश बांग्लादेश साथियों। बांग्लादेश की जो राजधानी है वो ढाका है साथियों, बांग्लादेश की राजधानी ढाका है साथियों। और आज़ाद 26 मार्च 1971 जब भारत ने पाकिस्तान को लताड़ा था साथियों। देखते हैं साथियों मुक्ति दिवस, मुक्ति दिवस 16 दिसंबर। और संसद, जातीय संसद, जो यहाँ की संसद है उसे बोलते हैं जातीय संसद साथियों। संसद का नाम है जातीय संसद। मुद्रा टका।
साथियों आगे देखते हैं, दुनिया का सबसे बड़ा बालू से बना द्वीप, जो दुनिया का सबसे बड़ा बालू का से बना द्वीप है वो बांग्लादेश में है साथियों। इसका नाम है क्वैक्स बाजार, क्वैक्स बाजार। साथियों ये दुनिया का सबसे बड़ा बालू से बना द्वीप है कॉक्स बाजार। साथियों जूते एवं रेशम के लिए ये प्रसिद्ध है। कौन? कॉक्स बाजार। आगे देखते हैं साथियों, राष्ट्रीय फल, राष्ट्रीय फल जो है वो कटहल है साथियों। बांग्लादेश का राष्ट्रीय फल कटहल है साथियों। राष्ट्रीय पशु बंगाल टाइगर, राष्ट्रीय वृक्ष आम, राष्ट्रीय नदी सुरमा, सुरमा नदी साथियों। राष्ट्रीय खेल कबड्डी, राष्ट्रीय पुष्प वाटर लिली साथियों। साथियों चीन का क्या था राष्ट्रीय पुष्प, कमेंट करें। राष्ट्रीय गान साथियों, राष्ट्रीय गान अमार सोनार, अमार सोनार। साथियों बांग्ला लेखक थे र, सॉरी रविंद्रनाथ टैगोर जी। रविंद्रनाथ टैगोर जी ने जो भारत के राष्ट्रगान और जो बाद में बना अमार सोनार अब बांग्लादेश का राष्ट्रगान के लेखक जो हैं वो रविंद्रनाथ टैगोर जी हैं। और राष्ट्रीय भाषा, राष्ट्रीय भाषा बंगाली उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में जो ऑफिशियल लैंग्वेज बनी। बांग्लादेश एवं भारत के मध्य विवाद, अभी तक हमने देखा था भारत और पाकिस्तान के बीच जो विवाद है साथियों, अब देखने वाले हैं बांग्लादेश एवं भारत के मध्य विवाद। साथियों जो हमारे अच्छे पड़ोसी देश भारत बांग्लादेश के बीच देखते हैं विवाद क्या है साथियों। तीन बीघा गलियारा भारत ने 2011 में बांग्लादेश को किराए पर दी थी साथियों। तीन बीघा कॉरिडोर या गलियारा साथियों, तीन बीघा कॉरिडोर, तीन बीघा गलियारा साथियों भारत ने 2011 में बांग्लादेश को किराए पर दिया। गांव जो है वो अंगरपो, अंगरपो के, अंगरपो के जो तीन बीघा गलियारा भारत ने 2011 में बांग्लादेश को किराए पर दिया। साथियों गांव यहाँ पे था अंगरपो के। और दूसरा साथियों जो है वो तीस्ता नदी जल विवाद, सिक्किम की जीवन रेखा, सिक्किम की जीवन रेखा तीस्ता नदी जल विवाद साथियों। आगे देखते हैं न्यू मोर द्वीप साथियों, न्यू मोर द्वीप, न्यू मोर द्वीप पानी में डूबा हुआ है। न्यू मोर द्वीप पानी में डूब गया है। न्यू मोर द्वीप पानी में डूब गया, ये भी विवाद भारत और बांग्लादेश के बीच है। चौथा है चिटगांव, चिटगांव बंदरगाह साथियों, जो चीन के द्वारा बांग्लादेश में बनाया जा रहा है। चिटगांव बंदरगाह चीन के द्वारा बांग्लादेश में बनाया जा रहा है साथियों। आगे देखते हैं, अब आते हैं साथियों नेपाल पे। अपने ये भी एक अच्छा पड़ोसी देश है साथियों। भारत और नेपाल, भारत और नेपाल के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं साथियों। राजधानी है काठमांडू नेपाल की। जो नेपाल की राजधानी है वो काठमांडू है। राष्ट्रीय पशु गाय, राष्ट्रीय वृक्ष पीपल, राष्ट्रीय भाषा नेपाली और प्रांत हैं सात साथियों। साथियों चाइना में कितने प्रांत थे कमेंट करें। साथियों सबसे ऊंची चोटी, जो विश्व की सबसे ऊंची चोटी है वो कहाँ पे स्थित है साथियों? नेपाल में माउंट एवरेस्ट या सागरमाथा साथियों। साथियों इसकी ऊंचाई 8848 मीटर है। राष्ट्रीय खेल जो है वो नेपाल का वॉलीबॉल है साथियों। नया संविधान 2015 में बना। संसद का नाम राष्ट्रीय पंचायत। बांग्लादेश की संसद का क्या नाम है साथियों कमेंट करें। आगे देखते हैं साथियों, अब भारत पड़ोसी देश में आता है भूटान। भूटान साथियों, भूटान की राजधानी है थिम्पू। जो भूटान की राजधानी है वो है थिम्पू साथियों। मुद्रा, मुद्रा नेगुलट्रम साथियों, अजीबोगरीब नाम नेगुलट्रम। संसद का नाम त्वेसगडू। राष्ट्रीय पशु टोफिन, टोफिन टिफिन टिफिन टोफिन साथियों, राष्ट्रीय पशु टोफिन। मोस्ट इम्पोर्टेंट साथियों, थंडर वोल्ट का देश, कई बार साथियों पूछा गया प्रश्न है। The land of Thunderbolt साथियों, the land of thunderbolt, thunderbolt का देश भूटान को कहा जाता है साथियों। सीमा, जो सीमा है वो मुक्त सीमा, मुक्त सीमा। और राष्ट्रीय वृक्ष, राष्ट्रीय वृक्ष जो है वो साइप्रस है। भूटान का राष्ट्रीय वृक्ष साइप्रस, भूटान का राष्ट्रीय वृक्ष साइप्रस। राष्ट्रीय पुष्प ब्लू पोजपी। राष्ट्रीय खेल तीरंदाजी। राष्ट्रीय नदी मानस नदी साथियों, जो असम में भी बहती है।
साथियों आगे देखते हैं राज्य। राज्य भूटान के कितने हैं साथियों? बीस प्रांत हैं। अभी हमने देखा साथियों चीन में कितने हैं कमेंट करें, बांग्लादेश में कितने हैं कमेंट करें। साथियों अब आते हैं हम श्रीलंका पे। साथियों राजधानी है इसका कोलंबो। वर्तमान में श्री जयवर्धनेपुरे कोट्टे थे। साथियों आज़ाद आज़ाद चार फरवरी उन्नीस सौ अड़तालीस। साथियों आगे देखते हैं यहाँ राज्य कितने? नौ। राष्ट्रीय भाषा, राष्ट्रीय भाषा साथियों तमिल। राष्ट्रीय पशु हाथी। राष्ट्रीय खेल वॉलीबॉल। राष्ट्रीय नदी महावेली गंगा। साथियों राष्ट्रीय वृक्ष सिलोन आयरन वुड। साथियों राष्ट्रीय जो पक्षी है वो जंगल पाउल, जंगल पाउल। साथियों राष्ट्रीय फल कटहल, कटहल, कटहल। साथियों राष्ट्रीय फल कटहल। साथियों राष्ट्रीय फल कटहल काफ़ी बड़ा फल है साथियों। विवाद, चीन द्वारा श्रीलंका में हम्बनटोटा बंदरगाह विवाद। जो विवाद है साथियों वो चीन द्वारा श्रीलंका में हम्बनटोटा बंदरगाह पर पोर्ट बनाए जाना चीन द्वारा साथियों। साथियों काबिज करना, जो हम्बनटोटा बंदरगाह है उस पर चाइना का काबिज करना विवाद है भारत और श्रीलंका के बीच साथियों। साथियों जाफना द्वीप, जो जाफना द्वीप है साथियों, सॉरी जाफना द्वीप के द्वारा श्रीलंका की मुख्य भूमि को एलिफेंटा दर्रा से जोड़ा गया है। साथियों जाफना द्वीप के द्वारा श्रीलंका की मुख्य भूमि को एलिफेंटा दर्रे से जोड़ा गया है। एलिफेंटा गुफा महाराष्ट्र में, एलिफेंटा पहाड़ी थाईलैंड। साथियों एलिफेंटा पहाड़ियाँ थाईलैंड में, एलिफेंटा गुफा महाराष्ट्र। साथियों आगे देखते हैं एलिफेंटा पठार जो है वो नेपाल में है। एलिफेंटा पठार नेपाल में, एलिफेंटा पठार नेपाल में, एलिफेंटा पहाड़ियाँ थाईलैंड में, एलिफेंटा गुफा महाराष्ट्र में और एलिफेंटा दर्रा साथियों जाफना द्वीप के द्वारा श्रीलंका के मुख्य भूमि को एलिफेंटा दर्रा से जोड़ा गया है। आगे देखते हैं साथियों मानव अधिकारी की सार्वभौम घोषणा की मसौदा समिति के अध्यक्ष उपाध्यक्ष कौन थे? एलेनोर रूजवेल्ट। साथियों दस दिसंबर उन्नीस सौ अड़तालीस मानव अधिकार की घोषणा। साथियों, दस दिसंबर को इसीलिए मनाया जाता है मानव अधिकार दिवस। साथियों, आगे संयुक्त राष्ट्र संघ के पूर्व कॉफी अन्नान किस अफ्रीकी देश से संबंधित थे साथियों? कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं साथियों। तो ये घाना देश से थे साथियों। International court of justice headquarter स्थित है दिहिंग में साथियों। कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं साथियों। संयुक्त राष्ट्र के निम्नलिखित प्रमुख अंगों में से कौन से न्यूयॉर्क में स्थित नहीं हैं? साथियों, हमने डिस्कस किया है, जाकर देखिएगा। इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन में साथियों, जिसमें अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का जो मुख्यालय है साथियों, ओनली वो the Hague, Netherland, the Hague में है साथियों। अन्य का सभी के साथियों कहाँ पे है? न्यूयॉर्क में है साथियों। आगे डिस्कस करते हैं साथियों पांचवा क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी भाषा संयुक्त राष्ट्र की छह आधिकारिक भाषाओं में एक है? वो है चीनी। पांच और कौन है साथियों? वो जाकर आप इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन जो साथियों क्लास है उसमें जाकर देख सकते हैं साथियों। आगे देखते हैं, विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? साथियों, विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय जेनेवा में साथियों स्थित है, जो स्विट्जरलैंड में स्थित है साथियों। आगे देखते हैं साथियों, उन्नीस सौ अड़तालीस में वैश्विक व्यापार को विनियमित करने के लिए गाटा की समस्या की स्थापना की गई थी साथियों। गाटा का पूर्ण रूप क्या है? General agreement on tariff and trade साथियों। अन्य अगला क्वेश्चन साथियों, यूनिसेफ का मुख्यालय न्यूयॉर्क में साथियों। यूनिसेफ का मुख्यालय न्यूयॉर्क में साथियों। यूनेस्को का मुख्यालय पेरिस में साथियों। ब्रिक्स, ब्रिक्स में शामिल होने वाला अंतिम देश साथियों दक्षिण अफ्रीका। कौन साथियों? दक्षिण अफ्रीका। आगे देखते हैं साथियों, सार्क के सदस्य देश विश्व के किस भाग के हैं साथियों? सार्क के जो सदस्य देश हैं, हैं वो किस भाग के हैं साथियों? सार्क के सदस्य देश हैं वो दक्षिणी एशियाई साथियों हैं। निम्नलिखित में से कौन सा देश ओपेक पेट्रोलियम निर्यातक देश का संगठन सदस्य है साथियों? कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन साथियों, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन की जो मुख्यालय है वो जिनेवा में है साथियों, और स्थापना 28 जून 1919, जो लगभग पुराना सबसे संगठन है साथियों। भारत में इनमें से किस संगठन का सदस्य नहीं है साथियों? भारत नाटो का सदस्य नहीं है, नॉर्थ अटलांटिक ऑर्गेनाइजेशन। साथियों, आसियान के संस्थापक देश मलेशिया।
तो साथियों ये क्लास समाप्त हुई। साथियों इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आपको पर डे एक नया वीडियो साथियों नए जोश के साथ रिवीजन साथियों। Thank you साथियों।